क्या आपका क्लॉक रुक रुक के चल रहा है, बैटरी डालने के बाद कभी बंद होता है कभी चालू होता है? तो दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को देखना चाहिए। तो चलिए स्टार्ट कर देते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों ये देखिए, ये एक मेरे पास wall Clock है जो कि हमने इसमें सेकंड का कांटा डाल दिया है। अभी देखिए इसमें बैटरी भी हमने लगा दिया है। अभी देखिए घड़ी घूम नहीं रहा है, एकदम बिल्कुल बंद है। तो कस्टमर ने बोला था पहले बंद हो हो के चल रहा था, उसके बाद पूरा बंद हो गया। तो दोस्तों इसका जो कारण है, अंदर धूल मिट्टी जो आता है उससे अंदर जो व्हील रहता है उसके अंदर थोड़ा थोड़ा करके धूल मिट्टी जम जाता है, उसके कारण भी ये प्रॉब्लम आता है। और दूसरा भी इसमें बहुत सारा प्रॉब्लम आता है, तो हम इसको देखेंगे क्या प्रॉब्लम है। इसमें बहुत धूल मिट्टी है, पहले साफ कर लेते थोड़ा। और दोस्तों ये Clock Repair करना बहुत ही आसान है। ऊपर वाला जो साइड है हमने ढक्कन खोलने के बाद तो इसमें चार आपको व्हील दिखेगा। ये देखिए, एक जो सेकेंड का व्हील है, उसके बाद एक बड़ा वाला व्हील है जो इसमें एडजस्ट करता है, उसके बाद एक छोटा वाला थोड़ा सा अलग कलर का है। आ, इसमें भी थोड़ा मिट्टी है, धूल मिट्टी है, इसको भी थोड़ा साफ कर लेते। उसके बाद देखिए इसके बगल में और एक छोटा सा जो व्हील है, इसके अंदर आ, कुछ लगा हुआ है, आपको दिखेगा मेटल टाइप का। हम उसको खोल के नज़दीक से दिखाते हैं। तो दोस्तों ये वाला जो व्हील है यही क्लॉक को चलाता है, मतलब जो मैग्नेटिक फील्ड तैयार होता है उसके कारण जैसे मोटर के अंदर जो घूरते आर्मेचर घूमता है दोस्तों, ऐसे ही इसके अंदर मैग्नेटिक फील्ड तैयार होने के कारण ये भी घूमता है और ये छोटा वाला व्हील पूरा घड़ी को चलाता है। तो इसके बाद इसका जो मैकेनिज्म को हम उठा लिया है, ये देखिए, उठाने के बाद इसके अंदर एक छोटा सा सर्किट है, एक क्लॉक क्रिस्टल है और दोस्तों एक कॉइल है। उसके बाद देखिए, ये देखिए तीन आपको व्हील दिखेगा। ये वाला मिनट का कांटा का है और साइड वाला जो है हम टाइम एडजस्ट करते हैं और बड़ा वाला जो है वो घंटा जो होता है उसका कांटा है। तो अंदर भी बहुत धूल मिट्टी है, इसको भी साफ कर देते। तो दोस्तों ये जो बंद हो हो के चल रहा था तो ये धूल मिट्टी के कारण नहीं चल रहा था, तो इसमें हमको प्रॉब्लम दिख दिख गया है, हम आपको दिखाते। तो धूल मिट्टी के कारण भी होता है, कभी-कभी घड़ी थोड़ा स्लो भी हो जाता है।
तो इसमें देखिए जो वायर है, एक जो बैटरी से नेगेटिव वाला कनेक्शन जाता है, वो वायर जो है दोस्तों वो टूट गया है। मतलब इसमें इतना सल्फर आ गया था, थोड़ा सा कनेक्शन बना हुआ था, तो इसीलिए रुक रुक के चल रहा था। तो अभी ये जो स्प्रिंग है दोस्तों नेगेटिव वाला, ये तो नहीं चलेगा, तो इसको हम चेंज करेंगे। तो स्प्रिंग मेरे पास नहीं है, मैं स्प्रिंग को बनाएंगे। तो मोबाइल का जो डिस्प्ले रहता है दोस्तों, उसके पिछले हिस्से में आपको ऐसा पतला सा जो है स्टील का प्लेट मिल जाएगा। तो इसमें सोल्ड करना बहुत ही मुश्किल होता है, थोड़ा घिस के उसके बाद सोल्डर आ, करना पड़ता है, नहीं तो नहीं पकड़ता है। तो इसको देखिए हम थोड़ा सा नाप ले लेंगे, लेके हम कांची के मदद से इसको काट लेंगे और इसी से हम नेगेटिव वाला जो बैटरी का कनेक्टर है दोस्तों उसको बनाएंगे। तो ये देखिए थोड़ा सा हम देख लेते ढांचे में बैठा के, तो सही है। हम थोड़ा सा और भी पतला करेंगे, नहीं आ, आ रहा है। तो ये देखिए ये बिल्कुल सेट हो गया। अब इसको हम पहले जैसा उतना अच्छा तो शेप नहीं दे सकेंगे, लेकिन हमारा जो है काम वो चल जाएगा। तो इसको हमको इसके अंदर डाल के एक बार देख लेना है जे बिल्कुल सही से बैठ रहा है। आप देखिए कांची से हम इसको काटिंग करेंगे थोड़ा सा, जो पहले वाला जो कनेक्टर था वैसा ही। ये देखिए थोड़ा सा हम क्रॉस में काटिंग करेंगे और बीच वाला जो मिडिल वाला जो भाग रहेगा दोस्तों उसको थोड़ा हाथ से टेढ़ा कर देंगे, जो स्प्रिंग का काम करेगा, आ, बैटरी को प्रेशर बना के रखेगा। तो ये देखिए थोड़ा सा हाथ से हमने इसको मोड़ दिया है। आप दोस्तों इसमें मुश्किल पार्ट ये है कि इसके ऊपर सोल्डर करना। सोल्डर करने से पहले थोड़ा हम घिस लेंगे, नहीं तो इसमें आप जितना चाहो सोल्डर कर लो, सारा दिन इसमें आयरन को लगा के रख दो, आप सोल्डर कर नहीं पाओगे, इसमें सोल्डर चिपकेगा नहीं दोस्तों। इसको थोड़ा घिस लेना है और थोड़ा पेस्ट लगाना है, उसके बाद भी आप इसमें सोल्डर लगा सकते हो। तो ये देखिए नहीं लग रहा है ठीक से, तो थोड़ा सा हम पेस्ट डालेंगे, सोल्डर के अंदर ही पेस्ट रहता है। तो ये देखिए पकड़ लिया है। अब हम इसको सोल्ड कर देंगे। तो दोस्तों इसके बाद आता है हमारा घड़ी को सेट करना। तो घड़ी आप जैसे भी चाहो खोलो, घड़ी के अंदर आपको दोनों साइड का व्हील मिलेगा। एक साइड में तीन व्हील रहेगा और दूसरा साइड में चार व्हील रहेगा दोस्तों। तो एक साइड में जो व्हील रहेगा वो हम बता देते, निचले वाला हिस्से में जो व्हील रहता है दोस्तों, पहले वाला जो रहता है घंटा का जो कांटा होता है उसका व्हील रहता है, सेकंड वाला जो रहता है दोस्तों वो मिनट वाला जो कांटा रहता है उसका व्हील रहता है, और थर्ड वाला जो व्हील रहता है दोस्तों, हम जो घड़ी के पीछे से आ, हम जो कांटा को घुमा के टाइम सेट करते वो वाला व्हील रहता है। तो ये देखिए जो हमने घंटा का व्हील डाल दिया था, अब मिनट का हम डाल दिया है। उसके बाद ये देखिए ये सफ़ेद वाला जो छोटा वाला व्हील है, ये पहले हम घंटा का जो व्हील डाला है उसके बाद इसको डालना पड़ेगा। उसके बाद जो है ये मिनट वाला जो व्हील है दोस्तों इसको डालना पड़ेगा। ये देखिए, तो आप जाके हम बाहर से जो घुमाएंगे वो थर्ड वाला व्हील को, छोटा वाला, तब जाके हमारा घंटा और मिनट का व्हील घूमेगा। तो ये पार्ट तो हो गया दोस्तों। आप देखिए ये ऊपरी हिस्से में ये देखिए पहले सेकंड वाला जो व्हील है हम इसको लगा दिया है। उसके बाद और एक आपको व्हील मिलेगा सफ़ेद वाला, वो आपका इस साइड में बैठ जाएगा एक साइड में। ये देखिए यहीं पे एक छेद रहेगा, आपको दिख जाएगा ये वाला साइड में। जो नीचे वाला जो मिनट का व्हील है दोस्तों उसके साथ ये अटैच रहता है। ये देखिए इसको हमने डाल दिया है। उसके बाद ये देखिए सेकंड वाला व्हील हमने डाल दिया है। ये देखिए आप देखिए थोड़ा सा जो कलरिंग रहता है, डिसकलर रहता है दोस्तों, वो वाला व्हील बैठेगा। इसको अच्छे से हमको बैठाना है। देखिए आप जो दोस्तों मैग्नेट वाला जो व्हील है दोस्तों उसको बैठाना है, जो कॉयल के अंदर हम बैटरी को कनेक्ट करने से ये वाला जो व्हील है ये घूमेगा, पूरा घड़ी को जो चलाएगा। ये छोटा वाला व्हील ही पूरा घड़ी को चलाता है। तो एक बार हम बैटरी लगा के ऊपर से ही देख लेंगे कि ये ठीक से काम करता है कि नहीं। अगर हम सही से पकड़ पाए सीधा तो एक कांटा घूमेगा, नहीं तो ढक्कन लगा के देखना पड़ेगा। तो पहले एक बार बाहर से चेक करना चेक करना ज़रूरी है दोस्तों, नहीं तो ढक्कन लगाओगे फिर से नहीं चलेगा। तो ये देखिए घूम रहा है, हमको दिख गया, वो थोड़ा सा साइड में आ गया था।
तो इससे हमको पता चल गया, लेकिन आपको दिखा नहीं पाए। लेकिन बहुत सारा टाइम में हम दिखा दिखाया है दूसरा वीडियो में कि उसको सीधा करके बैठाने से अपने आप जो है चलता है। तो हम इसका ढक्कन को लगा के ही चलाएंगे, क्योंकि हमको पता चल गया दोस्तों कि बिल्कुल सही हो गया। तो इसका बैटरी को हम खोल लेंगे या लगा भी सकते हैं। तो ये देखिए ढक्कन को हम सीधा पकड़ेंगे। इसमें तीन लॉक है, दोनों साइड में दो लॉक है दोस्तों, और एक सामने में है जहाँ पे बैटरी बैठता है वहीं पे। ये देखिए हम थोड़ा सा प्रेशर करेंगे और ये देखिए काला वाला जो व्हील है, ये देखिए जो हमने बताया था, इस व्हील को घुमाएंगे तो घंटा और मिनट वाला जो व्हील है उसके बगल में एक छोटा सा व्हील हमने डाला था, तो वही व्हील को घुमाता है ये वाला व्हील, और वही व्हील जो है घंटा और मिनट का जो कांटा रहता है दोस्तों और उसको घुमाता है। तो ये देखिए हमने एक बार सेकंड वाला जो कांटा है उसको लगा के देख लेते, हमारा घड़ी घूम रहा है। तब हम इसको सेट करेंगे, तो जल्दी से इसको सेट कर लेते। सेट करना बहुत ही आसान है। घड़ी के ऊपर इसको बैठाइए, घड़ी जहाँ जहाँ पे बैटरी रहता है दोस्तों, जहाँ पे छः लिखा रहता है बै, बैटरी वो, वो उसी साइड में रहेगा। घड़ी में जहाँ पे छः लिखा रहता है, और machine का जो बैटरी हम लगाते हैं तो बैटरी और छः एक ही साइड में रहेगा। और कांटा लगाने के टाइम पे ठीक उल्टा दोस्तों, जितना भी कांटा है हम बारह बारह बजे के ऊपर रख के इसको सेट करेंगे, तब जाके हमको सही टाइम मिल सकेगा। ये देखिए मेरा सेकंड का कांटा घूम रहा है। अब हम घड़ी का कांटा घुमा के टाइम एडजस्ट करेंगे, कितना टाइम हुआ है अभी, और थोड़ा हम देख लेंगे किसी कांटा किसी कांटा के साथ आ, चिपक ना जाए, तो उसमें क्या होगा थोड़ा टाइम के बाद वो आ, टाइम रुक जाएगा। आप देखिए ऊपर वाला जो कांच है ये घड़ी का, तो ये कांच को हम लगा देंगे। तो कंपनी तो अच्छा है दोस्तों, अजंता कंपनी का है, लेकिन इसमें जितना भी गियर यूज़ किया है, आ, जितना भी व्हील यूज़ किया है दोस्तों, आ, सारा के सारा जो है प्लास्टिक का है, प्लास्टिक टाइप का या फाइबर टाइप का जो भी बोलो उसी का है, मेटल का नहीं है। तो दूसरा कंपनी का जो होता है वो मेटल का भी आता है, आ, मेटल यूज़ होता है ज़्यादातर। जो सेकंड वाला कांटा रहता है दोस्तों उसका जो है वो मेटल का आता है, तो इसमें नहीं दिया। तो ये तो हमको पता नहीं, आप लोग कमेंट करके हमको बताइएगा कि मेटल वाला जो कांटा है या आ, या प्लास्टिक व फाइबर वाला कांटा है, कौन सा कांटा अच्छा है सेकंड वाला कांटा के लिए।
तो ये देखिए कांच लगाने के बाद इसका नाट को हम कस देंगे, दोनों नाट को कस देंगे। तो ये देखिए थोड़ा सा अभी भी ढीला है, तो इतना भी टाइट नहीं करना है दोस्तों, ज़्यादा टाइट करोगे तो इसका ऊपर वाला जो कांच रहता है बहुत ही पतला रहता है। हर एक कंपनी बोलो घड़ी का जो ऊपर वाला कांच है इतना पतला रहता है, आप थोड़ा सा इसमें टच लगेगा तो उल्टा सीधा ये टूट जाता है, इतना पतला रहता है, थोड़ा सा मोटा नहीं देता है क्योंकि।